हेलो फ्रेंड्स, वेलकों टू माई चैनल, सो फ्रेंड आज हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं पॉइम जिसका नाम है टैलिवीजन जो की रॉल टाल के द्वारा लिखी गई है इस पॉइम में जो पॉइट है उन्होंने टैलिवीजन के द्वारा जो बचों पर इल इफेक्ट या फिर बारे में बताया है सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट लाइन है तो यहाँ पर जो पॉइट हब कहते हैं कि सबसी इंपॉइटन चीज जो की हमने सीखी है कि काफी सम्मे के बाद अब हमें यह चीज सीखने को मिलती है कि हमें अपने बच्चों को क्या है टीवी के पास नहीं जाने देना चाहिए और बैटर स्टिल जस्ट डॉन इंस्टॉल दा इडियोटिक इडियोटिक फिंग अट ओल इससे भी इंपॉटन चीज यह थी कि जो टीवी है या फिर इस पेकार की जो बूरी चीज है इसे इंस्टॉल ही नहीं किया जाना चाहिए था तो यहाँ पर जो पॉइट है वो टैलिवीजन के बारी में बताते हैं कि यह जो टीवी है वो बच्चो के लिए अच्छा नहीं है अब यह जो चीज है इंस्टॉल तो हो चुकी है यानि कि टीवी का विश्कार तो हो चुका है लेकिन जितना पॉसिबल हो सके उतना सभी घर में क्या है टैलिवीजन है और हम देखते हैं कि जो बच्चे हैं वो क्या है कि सभी जो बच्चे हैं वो ज़्यादा तर टीवी देखते रहते हैं टीवी और बच्चों के बीच में जो गैप है वो बहुत ज़्यादा कम होता है तो यहाँ पर जो पॉइट हवा कहते हैं कि जो बच्चे हैं वो TV देखने में इतने ज्यादा मगध हो जाते हैं कि उन्हें अपने आसपास का पता ही नहीं होता है कि वो किस तरीके से बैठती है वो यानि कि एक अपनी ही situation में बैठ जाते हैं जैसा मन करता है वैसे बैठ जाते हैं और stair यानि कि TV की तरफ देखते रहते हैं stair का means होता है gurna यानि कि जो बच्चे हैं वो TV को आपने भी देखोगा जब छोटे बच्चे को कार्टून वगरा देख रहे होते हैं तो वो TV में पूरा क्या है मुखद हो जाते हैं उसे घुरते रहते हैं तो यहाँ पर जो point है वो कहते हैं कि बच्चे तब तक TV देखते रहत हैं जब तक कि उनकी जो eyes pop out कि वो बाहर ना आ जाए यानि कि यहाँ पर जो point है वो कहते हैं कि ज्यादा TV देखने से कि बच्चों की eyesight खराब हो जाती है तो उसे के बारे में point बताते हैं last week in someone place we saw a darjan eyeballs on the floor eyeballs यहाँ पर बच्चों के लिए हैं तो जो point है वो कहते हैं कि पिछले सब्ता यानि कि एक someone place यानि कि कि किसी जगा पर वी सा हमने देखा बहुत सारी जो बच्चे हैं और दरजन जो बच्चे थे वो फ्लॉर पर बैठे TV देख रहे हैं they sit वो बैठे हुए है and stare and stare and sit until they are hypnotized by it और जो बच्चे हैं वो TV देखते ही रह रहे हैं यानि कि वो TV को ही घुर रहे हैं और वो बैठे हुए हैं जब तक कि वो hypnotized ना हो जाए hypnotize में क्या होता है कि जो बच्चा होता है या कोई भी person जब वो hypnotize हो जाता है तब तिरफ वो उसी चीज़ के बारे में सोचता है उसे अपने आस पास के बारे में कोई भी यानि की सुद्बुत नहीं होती है तो यही बात जो point है वो बच्चों के लिए कहते है कि जब बच्चे टीवी देख रहे होते है तो उन्हें अपने आस पास क्या हो रहा है क्या नहीं इसके बारे में कुछ भी नहीं पता होता है और वो बैठे ही रहते हैं उन्टिल दे आर एबसूटली ड्रंक और वो इस तरीके से बैठे है जैसे कि वो ट्रंक हो यानि कि जब कोई श्राबी इंसान है वो श्राब पीता है तो उसे अपने आस पास की सुद्बुत नहीं होती है तो वैसा ही जब बच्चे टीवी देख रहे होते हैं उन्हें भी अपने आस पास की कोई सुद्बुत नहीं होती है विद ओल डाट शॉकिंग गेस्टली जॉंक तो यहाँ पर जो पॉइट अवर कहते हैं कि वो शॉक्ली यानि कि शॉकिंग है इस चीज़ को देख कि किस तरीके से जो बच्चे हैं वो टीवी में इतना ज़्यादा खोई रहते हैं तो यहाँ पर जो पॉइट अवर कहते हैं कि ठीक है हम ये बात मानते हैं कि जो टीवी है इससे जो बच्चे हैं वो एक जगा पर बैठे रहते हैं और वो कहाँ कि उछल कुद नहीं करते हैं जो बच्चे हैं इसके साथ ही यहाँ पर यह जो लाइन है वो पेरेंट्स के लिए कही गई है कि यह बात भी सही है कि इससे आपको थोड़ा सम्मे मिल जाता है कि आप लच्च के लिए खाना बना सकें और वोश दर डिसिश इन दर सिंग यानि कि जो भी आपके काम वगएर है आप वो क्या है कर पाते हो जब बच्चे टीवी देख रहे होते हैं लेकिन यहाँ पर उन्हें का है बट डिट यू एवर स्टॉप तु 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 लेकिन क्या है कि कभी आपने यह चीज सोची है तो वंडर जस्ट इक्जाक्टली वट यहाँ पर बच्चो के लिए है तुनोंने का है कि ठीक है जब आप बच्चो को टीवी देखने के लिए कहते हो यानि कि टीवी से जब आप बच्चो को जोड रहे हो तो आपको एक खाली टाइम मिल जाता है अपने काम करने का लेकिन क्या कभी आपने ये चीज़ सोची है Did you ever stop to think कि आप इसे किस तरीके से रोख पाओगे यानि कि अगर बच्चे को TV देखने की लट लग जाए या फिर आदत पर जाए तो आप इसे किस तरीके से रोखोगे To wonder just exactly what is यानि कि आपने कभी सोचे कि आप इक किस तरीके से अपने beloved यानि कि जो बच्चे है वो आपके लिए सबसे important चीज़ है और आप उसे ही कहें एक गलत आदर डलवा रहे हो It wrote the sense in the head and it killed imagination that तो यहाँ पर जो point है वो कहते है कि जब बच्चा TV देखते है तो इससे कहोँते है कि उसके mosses है उसके ν इसके साथ ही जो बच्चे की imagination power है वो भी कहें? खतम हो जाती है तो जो TV के आदत है वो कहींना कहीं बच्चे की imagination power को गिल कर देता है यानि कि अगर बच्चे TV देखते रहेंगे यानि कि इस तरीके से कि उनका ध्यान है जो वो एक जगा पर है अगर बच्चे फ्री बैटते हैं तो वो कोई ना कोई चीज को imagination करेंगे जब हम imagine करते हैं तो क्या होता है कि हमारे दिमाग में नए-ने thoughts आते हैं जिससे किया है कि एक इंसान का development होता है लेकिन अगर जो बच्चे हैं वो अपना पूरा ध्यान टीवी में ही लगाए रखेंगे तो वो कहें कि किसी और बात के बारे में नहीं सोचेंगे जिससे कि उनकी जो imagination power है वो भी कम होती जाएगी इस तरीके की यानि कि टीवी देखने की जो आदत है इससे कहीं ने कहीं बच्चे को लोस हो रहा है जो बच्चे है वो डल बनता जा रहा है यानि कि जो बच्ची की बुद्धी यानि कि उसके जो intelligence है उसका कभी भी development नहीं हो पाएगा इस तरीके से एक यहाँ पर blinds के दो means बनते हैं एक की बच्चा जब साल टाइम टीवी देखेगा तो उसकी eyesight है जो वो बीख हो जाएगी सैकंड ब्लाइंट यानि कि बच्ची की जो development की जो power है वो विक्सित नहीं हो पाएगी तो यहाँ पर जो point है वो कहते हैं कि जब बच्चा टीवी देखते है तो उसकी जो imagination पावर है वो कभी भी develop नहीं हो पाएगी जिसके कारण वो लंबे समय तक समझ नहीं सकेगा गल्पनाए फंटैंसी क्यों होता है फेरी लैंड के बारे में नहीं समझ सकेगा यानि कि उसका जो mind है वो बहुत ज़्यादा क्या है soft हो जाएगा और यह इतना ही soft हो जाएगा जितना की cheese यानि की paneer तो यहाँ पर similar जो literary term है उसका use किया गया है तो यहाँ पर बताएगा है कि जब बच्चा टीवी देखता रहता है तो इससे क्यों होगा कि बच्चे को कोई effort तो करना ही नहीं पड़ता है वो तो सिर्फ टीवी देख रहा है लेकिन अगर बच्चे को imagination करनी पड़ती है तो क कहीं ना कहीं उससे effort करना पड़ेगा तो उस अपने mind पर कहा है जोर देना पड़ता है तो क्या होता है कि टीवी की आदत बच्चे को ऐसी पड़ती है कि वो अपने mind पर जोरी नहीं देना चाहता His power of thinking rust and freeze तो यहाँ पर जो point आवा कहते हैं कि टीवी देखने से बच्चे की ऐसी आदत पर जाती है कि उसकी जो power है यानि कि उसके जो सोचने समझने की power है उसे कहें जंग लग जाती है यानि कि freeze हो जाती है कि उसकी जो thinking की power है वो कहीं ना कहीं खतम होने लग जाती है या फ से टीवी देखना है उसके आदत पढ़ चुकी है तो वो कोई और काम करेगा ही नहीं आल राइट यू विल क्राए ओल राइट यू विल से बट इवी टेक दा सेट अवे वी शेल वी डू टो एंटर्टेन अबर डालिंग चिल्रंस तो यहाँ पर जो point आवा कहते हैं यानि यानि कि यहाँ पर जो point है वो parents के थ्रू सोच रहे हैं कि जब parents उन्हें यह बात कहेंगे कि अगर आप किया रहे हो कि टीवी से दूर रखो तो बच्चों को किस तरीके से entertain किया जाएगा यानि कि अगर बच्चे बोर हो रहे होंगे तो उनका मन कैसे भैलाएं तो यहाँ पर जो point है वो कहते हैं कि आपका यह जो question का answer है वो मैं कब दूँगा जब मैं आपसे question पुछता हूँ यानि कि यहाँ पर जो point है वो parents से question पुछते हैं कि ठीक है आप मुझे यह बताओ कि पहले यानि कि बच्चे क्या करते थे जब यह television नहीं आये था चलो आज तो television है mobile वेगार है तो बच्ची हैं जो यह साब चीजों का use करते हैं और अपना entertainment करते हैं लेकिन जब television जैसी monster यहाँ पर जो point है उन्हें television को monster का है जब television का invention नहीं हुआ था तब बच्चे क्या करते थे यानि कि किस तरीके से अपना time spent करते थे Have you forgotten? क्या भूल चुके हो? Don't you know? या फिर आपको पता ही नहीं है Well, we will say it very loud and slow तो ठीक है यहाँ पर हम क्या सकते हैं यहाँ पर जो point है वो बोलते हैं जो जोर से और आराम से They used to read, they had to read and read and read and read and then proceed कि यहाँ पर जो point है वो कहते हैं कि जब TV नहीं थे तो बच्चे पढ़ा करते थे, वो पढ़ते ही रहते थे, पढ़ते ही रहते थे यानि कि इनसान की आदि से ज़्यादा जिन्दिगी है जो वो पढ़ने में ही निकल जाती थी इसके बाद लिखा हुआ है and read then proceed और इस तरीके से जो बच्चे हैं वो कहा है ज़्यादा तर पढ़ते रहते थे to read some more यानि कि वो कहा है कि कुछ न कुछ अलग पढ़ते रहते थे great scotch, great joke और one half their list was reading book तो उनकी आदि से ज़्यादा जिन्दिगी के है बुक्स पढ़ने में ही निकल जाती थी the nursery shelf helped book lot, book cluster cluttered up the nursery floor and in the bedroom by the bed more books were waiting to be read तो यहाँ पर जो point है वो कहते हैं कि जो बच्चे हैं वो बुक्स पढ़ते रहते थे even उनकी जो shelves पढ़ना होती थी वहाँ पर भी कहा है बहुत सारी बुक्स होती थी इसके साथ ही जो nursery floor है वहाँ पर भी बुक्सी यानि कि बिखरी हुई रहती थी उनके bedroom में उनके bed पर बुक्सी बुक्स फैली रहती थी और बहुत सारी ऐसे बुक्स थी जो कि वेट में रहती थी कि इनने भी पढ़ा जाना चाहिए यानि कि जो बच्चे हैं वह साथ हैं के हैं बुक्सी पढ़ते रहते थे तो यहाँ पर जो बच्चे हैं वह कुछ बुक्स पढ़ लेते थे कुछ रह जाती थी जो कि अभी वेटिंग में थी कि हाँ भी इन बुक्स को भी पढ़ना है आगे लिखा हुआ है सचवंडरस फाइन फांटास्टिक टेल्स यहाँ पर टेल्स का मिनस होता है कहानिया और ड्रैगन यहाँ पर जितने भी वर्ट्स लिखे हुए हैं क्वीण्स वेल्स यह जितनी भी चीज़े हैं यह सब यानि कि राइटी बताए गई है कि बुक्स में भी बहुत सारी के हैं, अलग-लग topics होते हैं सभी बच्चों के », इंटरस्ट के according के topics होते हैं कुछ बच्चों को यानि कि, tales, कहानिया पढ़ने में show को होता है, कुछ बच्चों को यानि कि, यहाँ पर animals की जो स्टोरीज उन्हें पढ़ने में कुछ को natures के बारे में कुछ को sailing ships के बारे में कुछ को elephant that means animals वगारे में पढ़ने में मजाता है तो यहाँ पर जो point हो उन्होंने बताए है कि बहुत सारी books होती है उनमें बहुत सारी varieties होती है बहुत सारी topics से related होती है जिने बच्चे पढ़ सकते हैं अपने interest के according so hopefully आपको यहाँ तक point समझ में आगी होगी यह point बहुत ज़्यादा लेंती है इसलिए इसके two parts किये गए है and जो next part है वो आपको अगली वीडियो में प्रवाइड करवाए जाएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो like मैं वीडियो subscribe my channel thank you fans for watching my video thank you